पूरी दुनिया से ने पठने के लिए वैक्सीन बनाने पर काम कर रही है लेकिन सफलता अभी तक किसी के हाथ नहीं लग सकी है इसी बीच भारत में भी वैक्सीन की रिसर्च में एक इंस्टिटूट लगा है नाम है सीरम इंस्टिटूट अफ इंडिया जिसके मुख्य कारेकारी अदार पूनावाला ने केंडर सरकार से सवाल किया था कि क्या सरकार के पास अगले एक साल में लोगों के लिए वैक्सीन पर खर्च करने के लिए 80,000 करोड रुपे हैं अदार पूनावाला ने जबसे केंडर की नरेंडर मोधी सरकार से सवाल पूछा है उसके बाद से तो मोधी सरकार का हर विरोधी उनसे इसी सवाल का जवाब चाहता है कॉंग्रिस की पूरवध्यक्ष राहूल गांधी तो पीए मोधी से ये सवाल पूछी चुके हैं उनके बाद अब AI MIM चीफ असदुद्दीन वैसी ने भी केंडर सरकार से यही सवाल पूछा है वैसी ने ट्वीट कर कहा अदार पूनावाला के सवाल से प्रिरित होकर तो वैसी ने इस सवाल पूछा ही साथ मैं अपने ट्वीट के आधार के रूप में उन्होंने जिस ट्वीट का इस्तिमाल किया वो ट्वीट PMO इंडिया का है जिसमें डिखा है विश्व के सबसे बड़े वैक्सीन उत्पादक देश के तोर पर आज मैं वैश्विक समुदाय को एक आश्वासन देना चाहता हूँ भारत की वैक्सीन प्रोडक्शन और वैक्सीन डिलिवरी क्षमता पूरी मानपता को इस संकप से बाहर निकालने के लिए काम आएगी यह PMO दी की कही हुई बात है जिसे PMO ने ट्वीट किया और फिर असदुद्दीन उवैसी ने रीट्वीट किया वैसी यहां यह दिखाने की कोशिश कर रहे थे कि भारत को पहले अपने बारे में सोचना चाहिए अपने घर में उजाला करने की सोचनी चाहिए उसके बाद कहीं विदेश और दुनिया भर के लोगों के बारे में सोचना चाहिए मतलब दुनिया को बड़े बड़े वादे करने से पहले अच्छा होगा कि PMODI अपने घर के चिराख को जलाएंगे और अपने घर को रोशन करेंगे शनिवार को यूएंजीय के मंच से दुनिया को संबोधित करते हुए पियमोदी ने कहा था कि कोरोना महामारी के इस मुश्किल समय में भी भारत के दवा उद्योग ने 150 से ज्यादा देशों को जरूरी दवाईयां भेजी हैं सेंवत राष्ट्र को निशाने पर लेते हुए पियमोदी ने कहा था पिछले आठ से नौ महिने से पूरा विश्व कोरोना वैश्वेक महामारी से संघर्ष कर रहा है इस वैश्वेक महामारी से निपठने के प्रयासों में सेंवत राष्ट्र कहा है एक प्रभावशालिव र जवाब का भारत कब तक इंतजार करेगा जिस सवाल को राहूल गांधी ने रीट्वीट किया था उसमें लिखा था क्या सरकार के पास अभी को कोरोना वैक्सीन देने के लिए 80,000 करोड रुपे हैं ऐसा याए कि मुख्य कारिकार यदार पुनावाला ने ट्विटर पर सरकार से सवाल किया था कि अभारत सरकार के पास अगले एक साल में 80,000 करोड रुपे होंगे क्योंकि भारत में हर किसी के लिए वैक्सीन खरीदने और वितुरित करने को लेकर स्वास्तेवं परिवार कल्यान मंतुराले को इतनी ही रकम की जरूरत होगी ये अगली चुनौती है जिससे हमें निपठना होगा इस ट्वीट के साथ पुनावाला ने प्रधानमंतुरी कारले को भी टैक किया था इसके बाद पुनावाला ने एक और ट्वीट किया था लिखा था मैंने ये सवाल इसलिए पूछा है क्योंकि हमें खरीद और वितुरण के संदर्ब में अपने देश की जरूरतों को पूरा करने के लिए भारत और विदेश दोनों में वाकसीन निर्माताओं की योजना और मार्ग दर्शन करने की आवश्यक्ता है आपको बता दे सीरम इंस्टिटूट अफ इंडिया दुनिया की सबसे बड़ी वैक्सीन निर्माताओं में से एक है आक्सपर्ड यूनिवसिटी में भी जो वैक्सीन विक्सित हो रही है उनके उतपादन मेर्स कंपनी के साजिदारी है इस पचास एकड में फैल इंस्टिटूट में एक मिनिट में 500 वैक्सीन डोस बनकर तयार होती है एक साल में पूरे 150,000 करोड वैक्सीन तयार होती है आपको क्या लगता है कि मोदी सरकार पुनावाला का सवाल हां में देने के लिए तयार है क्या 135 करोड की जनसंख्या वाले देश में सब को वैक्सीन उपलब्ध हो सकेगी इतनी क्षमता मोदी सरकार रखती है हमें कमेंच कर अपनी राय जरूर बताएं